स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर देख ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे नमस्कार दोस्तों स्वास्थ और संदर्य में आपका एक बर फिर से स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे चहरे पर स्वीट आमंड डॉयल यानि बादाम का तिल लगाने के कुछ पहतरिन फायतु के बारे में स्वीट आमंड डॉयल इसकिन के लिए किसी राम बा विटामिन E, केल्शियम, पोटेशियम, आईरन, मैगनीज जैसे कई ऐसे पोशेक तर्थों पाई जाते हैं जो स्वीट आमंड डॉयल लगाने के कई सारे फायदे हैं जिन में से कुछ बहतरिन फायदू को हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं तो फिर स्वीट आमंड डॉयल के फायदू के बारे में जानने के लिए बने रिस वीडियो के साथ डोजाना अपने चेहरे पर स्वीट आमंड डॉयल से मसाज करने से इसकिन के पोर्स खुल जाते हैं और गंदगी बाहर निकल जाती हैं नियमित sweet almond oil का इस्तमाल करने से त्वचा में नमी आती है। अगर आपके इसकिन एक्स्ट्रिम ड्रा है तो sweet almond oil लगा है। sweet almond oil में vitamin E पाये जाता है। जिसके cotton इस से त्वचा की मालिश करने से त्वचा की dryness दूर होती है। रात में सोने से पहले अपने चेहरे पर स्वीट आमंड ओयल से मसाज करने से चेहरे के दाग धबे दूर हो जाते हैं साथी चेहरा लो भी करने लगता है नियामित स्वीट आमंड ओयल से अपने होटों की मसाज करने से होट पिंग वो सॉट पनते हैं Sweet almond oil एक natural moisturizer है जो तोचा को hydrate कर तोचा में कसाव लाता है Sweet almond oil तोचा में गहराई तक जाकर तोचा में collagen की मातरा को बढ़ाता है जिससे तोचा पर जुडिया नहीं परती है Sweet almond oil में anti-aging properties भरपूर मातरा में पाए जाता है जो इसकीन पर बढ़ते उम्र के लक्षन को दिखने नहीं देता है यदि आपके आँखों के नीचे काले घेरे यानि dark circle आ गए हो तो इसके लिए sweet almond oil की कुछ बुंदे लेकर रात में सोने से पहले dark circle वाले हिस्सों पर धीरे धीरे मसाज करे कुछ दिन नियमित ऐसा करने से फायदा होगा तो फिर आज आपने इस वीडियो में चेहरे पर sweet almond oil यानि बादाम का तेल लगाने के कुछ बहतर इन फायदों के बारे में जाने आशा है आपको हमारे ये वीडियो आब शेहीं पसंद आया होगा हमारे नए-ने स्वास्ति और जांदरे संबन्धी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारे वीडियो पसंद आई हूँ तिसे लाइक और शेयर जरूर करे ताकि इसी तरह हम नए-ने जानकारियां आप तक पहुचाते रहे दन्य वाद